क्या आप सेटिस्फाइड हैं, उतना काम लोगों के लिए कर पाए हैं जितने की लोगों को उम्मीद थी, जितने की आपको उम्मीद थी?
दो साल तो हम बिल्कुल स्टैंड स्टिल हो गए थे कोविड के कारण। फिर सात हज़ार करोड़ रुपए की लागत से बनने वाला जिला सिरमौर में Renuka dam project, Sunni dam project छब्बीस सौ करोड़, सावड़ा कुड्डू हाइडल प्रोजेक्ट दो हज़ार अस्सी करोड़, नालागढ़ का मेडिकल डिवाइस पार्क।
बहुत लंबी लिस्ट आपने गिनवाई है, लेकिन इस लिस्ट को ऑपोजिशन मानता ही नहीं।
मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि आपने महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये देने का वायदा पहले कैबिनेट में किया था, नहीं किया है तो आप बताएं, वो तो ऑन रिकॉर्ड है।
चार जून को भाजपा दावा कर रही है कि दो दो सरकारें बन रही हैं।
यह तो सत्य है कि भारतीय जनता पार्टी की दोनों सरकार डबल इंजन की सरकार बनने वाली। नरेंद्र मोदी जी का प्रधानमंत्री बनना तय है, अब की बार 400 पार होगा, फिर एक बार मोदी सरकार होगी होगी।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। DD News Himachal देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धर्म प्रकाश। हमारे साथ ऐसी शख्सियत आज मौजूद है जिन्होंने राजनीतिक सफ़र में बड़ी बड़ी इबारतें लिखी, दो बार के विधायक रहे, सांसद रहे, अभी भी सांसद हैं और आने वाले चुनाव के लिए भी भाजपा के लोकसभा उम्मीदवार हैं शिमला संसदीय सीट से। स्वागत कीजिए, हमारे साथ मौजूद हैं सुरेश कश्यप जी। सुरेश जी, सत्रह विधानसभा क्षेत्र हैं, तीन जिले हैं, करीब तेरह से चौदह लाख की जनसंख्या है, पॉपुलेशन है। चुनाव प्रचार आपका धुआंधार चल रहा है। सबसे पहले तो प्रचार कैसे चल रहा है और क्या कुछ रिस्पॉन्स जनता की तरफ से मिल रहा है?
प्रत्याशित घोषित होने के बाद मेरा अपने संसदीय क्षेत्र का दूसरा दौरा। फर्स्ट राउंड में मैंने हर विधानसभा क्षेत्र में एक एक दिन लगाया और अब हर विधानसभा क्षेत्र में दो दो दिन लगा रहा हूँ। और 9 तारीख के बाद लगातार कंटिन्यूसली मेरे टूर चल रहे। एक दिन में छः, सात, आठ, नौ तक भी बैठ के और कार्यक्रम होते हैं। तो कुल मिलाकर बहुत अच्छे ढंग से प्रचार चल रहा है, जबकि अभी तो शुरुआती क्षण है, शुरुआती समय है। फिर भी जिन जिन क्षेत्रों में भी मेरा जाना हुआ है, चाहे जिला सिरमौर है, जिला शिमला है, जिला सोलन है, तीनों जिला में बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। और आज हर कोई मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री देखना चाहता है। निश्चित रूप से धरातल पर ये आवाज़ है और मैं कह सकता हूँ कि बहुत अच्छा प्रचार, क्योंकि अभी तो शुरुआत है, आगे आगे गति पकड़ेगा, अभी धीमा है, लेकिन जैसे जैसे गति पकड़ेगा तो और बेहतर होगा।
लोग सरकार चुनते हैं, सरकार में करीब करीब 800 लोग, लोकसभा राज्यसभा दोनों को मिला दें, और उन 800 लोगों में एक शख्सियत आप हैं, यानी कि आप 140 करोड़ लोगों में सबसे इंपॉर्टेंट 800 लोग जो देश के हैं उनकी लिस्ट में शुमार हैं। तो जब लोगों के बीच आप जा रहे हैं एक बार फिर से उम्मीदवार बनकर, क्या कुछ वो मुद्दे हैं जिनके बारे में आप लोगों से बात कर रहे हैं, जिनके आधार पर वोट अपील कर रहे हैं, और क्या वो शिकायतें या समस्याएं जो आम लोग, आम जनमानस आपसे इस चुनाव प्रचार के दौरान खासकर शिमला संसदीय क्षेत्र का कर रहा है?
देखिए, जिस प्रकार से 10 वर्ष का जो एनडीए सरकार का कार्यकाल रहा है और जो विकास के काम हुए हैं, जो योजनाएँ इस देश में लागू हुई हैं, उनका लाभ आज 140 करोड़ लोगों को मिल रहा है। आज देश का कोई भी नागरिक ये नहीं कह सकता कि उन्हें केंद्र सरकार की किसी भी योजना का फ़ायदा नहीं मिला है। ऐसा कोई व्यक्ति दावा नहीं कर सकता, क्योंकि कम से कम दो दो वैक्सीन के डोजेज तो हर किसी को लगे हैं। और जनता इस बात को भली भांति समझती भी है और इस बात को रजिस्टर भी करती है कि मोदी जी के कारण उनको योजनाओं का लाभ मिला है। जब मैं गाँव में जाता हूँ तो महिलाएँ कहती हैं, मोदी ने काम किया है। अर्थात मोदी जी ने जो काम किया है, धरातल के ऊपर वो दिखता है, धरातल के ऊपर जनता उस बात को स्वीकार करती है, चाहे वो माताएँ बहनें हैं जिनको 10 करोड़ परिवारों को जो उजला के गैस के कनेक्शन दिए गए उसकी बात कर लें, या जो 12 करोड़ शौचालय बने 14 करोड़ मकानों में शुद्ध पीने का पानी पहुँचा है, हर घर को बिजली पहुँची है, हर घर में आयुष्मान भारत योजना के तहत 10 करोड़ परिवारों को जोड़ा गया है, किसान सम्मान निधि जिसको इधर मोदी की, मोदी के पैसे बोलते हैं, तो ऐसा करके लाभ मिला है। और जब लाभ मिला है तो जनता इस बात को रिकॉग्नाइज करती है कि मोदी जी ने काम किया है और अब की बार तो मोदी जी को वोट करना है।
तो पिछले पाँच साल का कार्यकाल जो आपका रहा है, निजी तौर पर अगर आप मैं, आपसे मैं पूछूँ, क्या आप सेटिस्फाइड हैं, उतना काम लोगों के लिए कर पाए हैं जितने की लोगों को उम्मीद थी, जितने की आपको उम्मीद थी, या आपको लगता है कि उसके बेस पे, उसके आधार पर लोगों का विश्वास जीतने में आप कामयाब हो पाए हैं?
देखिए, जो इस बार का जो कार्यकाल रहा है, दो साल तो हम बिल्कुल स्टैंड स्टिल हो गए थे कोविड के कारण। जो कार्यकाल रहा है तीन वर्ष का कार्यकाल, और इन तीन सालों में सांसद के साथ साथ मुझे भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष का दायित्व भी मिला। दोनों जिम्मेदारियां को निभाने का मौका मिला और मैंने उसको निभाने का पूरा प्रयास भी किया। जहाँ तक मेरे संसदीय क्षेत्र की अगर मैं बात करूँ, इन पाँच सालों में अनेक बड़े-बड़े काम जो केंद्र सरकार ने सबकित किए हैं मेरे, मेरे, मेरे संसदीय क्षेत्र में, जिसमें सात हज़ार करोड़ रुपए की लागत से बनने वाला जिला सिरमौर में रेणुका डैम प्रोजेक्ट, जिसमें 40 मेगावाट का हाइड्रो, हाइड्रो पावर का प्रोजेक्ट, साथ ही वहाँ से पानी दिल्ली जाएगा। इसी प्रकार से सुन्नी डैम प्रोजेक्ट छब्बीस सौ करोड़, सावड़ा कुड्डू हाइडल प्रोजेक्ट 2080 करोड़, शिमला की स्मार्ट सिटी, और शिमला में ढनील टनल अंग्रेजों ने बनाई थी, उसके बाद दूसरी टनल बनाई तो भारतीय जनता पार्टी ने बनाई। नालागढ़ का medical device park, Indian Institute of Management Dhaula Kuan, medical college Nahan जिला सिरमौर, चौदह सौ छब्बीस करोड़ रुपए की लागत से बनने वाला ग्रीन कॉरिडोर नेशनल हाईवे जो इसी कंस्टिट्यूंसी जहां हम आज हैं, जुब्बल कोटखाई जो घाटकोटी से लेकर शिलाई और पांवटा साहिब को जोड़ने वाला, ऐसे बहुत सारे, चंडीगढ़ से बद्दी रेलवे लाइन, चंडीगढ़ से बद्दी फोर लाइन, परवाणु से शिमला फोर लाइन, अनेक ऐसे काम जो है मेरे संसदीय क्षेत्र में इन पाँच सालों में हुए हैं। और P M G S Y three के तहत जिस प्रकार से पैसा मिला, इसी विधानसभा क्षेत्र में 200 करोड़ रुपया जो कि प्योरली एमपी के रिकमेंडेशन के ऊपर होता है, तो ऐसे बहुत सारे काम हुए हैं। ये मैंने आपको मुख्य मुख्य काम गिनवाए हैं। इसके अलावा बहुत सारे काम हमने जो है सी एस आर के माध्यम से करवाए, एम पी लैड के माध्यम से करवाए। तो कुल मिलाकर तीन साल कह लो या पाँच साल कह लो, बहुत काम जो मैं कह सकता हूँ कि मेरे संसदीय क्षेत्र में हमने करवाया।
बहुत लंबी लिस्ट आपने गिनवाई है, लेकिन इस लिस्ट को अपोजिशन मानता ही नहीं है। कांग्रेस के उम्मीदवार जब प्रचार में जब बात करते हैं, आप पर या बीजेपी पर हमले बोलते हैं, तो सबसे बड़ा हमला इसी बात को लेकर कहते हैं कि सांसद कुछ कर नहीं रहे और इसी को आधार बनाकर खुद के लिए वोट मांगते हैं।
मैं एक चीज़ और आप बताना चाहूँगा आपको कि ट्रांसगिरी क्षेत्र को जनजातीय घोषित करना, जिला सिरमौर में एक बहुत बड़ा इशू था और हमारी सरकार के समय में हमने उसको करवाया। मैं माननीय प्रधानमंत्री जी का, माननीय गृह मंत्री जी का धन्यवाद करता हूं कि लोकसभा राज्यसभा में पारित हुआ, राष्ट्रपति महोदया ने भी उसको स्वीकृति प्रदान की। ये अलग बात है कि अभी मामला कोर्ट में चला गया, अर्थ, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने जो 55 साल पुराना इशू चला आ रहा था उसको सॉल्व किया है। तो ऐसे अनेक काम हुए हैं। जहाँ तक कांग्रेस पार्टी की बात है, कांग्रेस के पास आज कहने के लिए क्या है, ना नेता, ना नीति, ना नीयत, और आरोप लगाना उनका काम है। मैं उनसे पूछना चाहता हूं, कांग्रेस के नेता या जो भी प्रत्याशी हैं, कि वो भी अपनी कोई उपलब्धि बता दें। कांग्रेस के सांसद आठ बार रहे हैं लगातार, उनका कुछ बता दें कि उन्होंने कौन सा काम किया। मैंने तो तीन साल की बता दी, जो आठ बार सांसद रहे हैं वो भी तो कुछ बता दें कि उन्होंने क्या किया। कांग्रेस के सांसदों को तो कोई जानता नहीं है, आठ बार छह छह बार जो सांसद रहे हैं, आठ आठ बार जो सांसद रहे हैं। अगर आप लोगों से पूछेंगे तो हर कोई यही कहता कि हमने तो देखा नहीं, हम तो जानते नहीं, हमने काम किया है। और तीन साल के दौरान, दो साल कोविड के कारण कुछ नहीं कर पाए, तो पूरी दुनिया में स्टैंड स्टिल, सारी दुनिया उस समय रुक सी गई थी, देश में भी यही स्थिति थी, लेकिन हमने तो काम किया, ये योजनाएं आई हैं, ये कोई झूठ नहीं है।
ये तो ऑन रिकॉर्ड है। क्या कोई बता दे कांग्रेस का नेता कि रेणुका डैम प्रोजेक्ट के लिए पैसा नहीं आया क्या? सुन्नी डैम प्रोजेक्ट का काम शुरू नहीं हुआ क्या? सावड़ा कुड्डू का प्रोजेक्ट बना नहीं क्या? मेडिकल डिवाइस पार्क नालागढ़ हुआ नहीं क्या? चंडीगढ़ से बद्दी फोर लेन का काम शुरू हुआ कि नहीं? चंडीगढ़ से बद्दी रेलवे लाइन का काम शुरू हुआ कि नहीं? परवाणु से शिमला फोर लेन बना कि नहीं? ढली की टनल बनी कि नहीं? ये तो जो काम हुए हैं वो वो तो ऑन रिकॉर्ड है। ये मैं कोई झूठी गारंटी नहीं दे रहा हूँ, झूठी बात नहीं कर रहा हूँ। ये तो काम हुए हैं, काम हो रहे हैं। आईआईएम का बिल्डिंग बन रही है 309 करोड़ रुपया, मेडिकल कॉलेज नाहन 390 करोड़ रुपया, बिल्डिंग चल रहा है उसका काम। ग्रीन कॉरिडोर नेशनल हाईवे का काम चला हुआ है आजकल, जोरों के ऊपर चला है। और ये इन्हीं पाँच इन्हीं पाँच सालों के
लेकिन वो तो आरोप लगाते हैं कि केंद्र मदद नहीं करता, केंद्र जो है वो भेदभाव करता है, कांग्रेस शासित प्रदेशों के लिए केंद्र से पैसा नहीं आता और इस तरह की बातें की जाती हैं कि केंद्र सरकार बिल्कुल पराया व्यवहार करती है ऐसे राज्यों के साथ।
खिसियानी बिल्ली खम्बा नोचे, जो खुद कुछ नहीं कर पाए वो आज केंद्र के ऊपर ठीकरा फोड़ने का प्रयास करते हैं। सोलह महीने बीत गए सरकार के, दस झूठी गारंटियां देकर सत्ता में आई, एक भी गारंटी पूरी नहीं हुई। मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि आपने महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये देने का वायदा पहले कैबिनेट में किया था, नहीं किया तो आप बताएं, वो तो ऑन रिकॉर्ड है। आपने कहा था पाँच लाख युवाओं को रोजगार देंगे, कितनों को दिया? एक लाख, एक, एक साल में एक लाख को देना था, कहाँ गया वादा? कहाँ गया? किसानों को किया गया दूध हम खरीदेंगे, गाय का अस्सी रुपये, भैंस का सौ रुपये किलो। आपने तो अभी बजट भाषण दिया, बजट पढ़ा, बजट में आपने जो कहा उसमें समर्थन मूल्य पैंतालीस और पचपन रुपये दिया, क्यों? आपकी गारंटी का क्या हुआ? आप तो कहते थे हम अस्सी और सौ रुपये किलो खरीदेंगे, गाय का जो है अस्सी रुपये और भैंस का सौ रुपये किलो, तो आपने क्यों उसको पैंतालीस रुपये उसका समर्थन मूल्य रखा? आप कब गोबर खरीदेंगे? आपने कहा था किसानों से हम गोबर खरीदेंगे। बागवान कब अपने फलों का मूल्य तय कर पाएंगे? आपने गारंटी दी थी। आप कहते थे हम स्वास्थ्य सेवा घर द्वार भेजेंगे, मोबाइल वैन की फैसिलिटी, कहाँ गए वो बातें? कहाँ गया युवाओं से किया गया था? तीन सौ यूनिट फ्री बिजली का क्या हुआ? मैं पूछना चाहता हूं इनसे कि आपने तो बाईस पैसे प्रति यूनिट बिजली के दाम बढ़ा दिए, आपने तो अभी जो पंद्रह महीने का कार्यकाल हुआ डेढ़ हजार संस्थान बंद कर दिए। आप बताओ कि आपने कोई प्राइमरी स्कूल भी खोला इन पंद्रह महीनों में? आप उल्टा जो है केंद्र सरकार के ऊपर दोष देते हैं। केंद्र सरकार ने आपदा के समय भी एनडीआरएफ के तहत प्रदेश को पूरी मदद की, ग्यारह हजार तो मकान स्वीकृत किए। इससे ज्यादा आप क्या चाहते हैं? केंद्र सरकार भरपूर मदद हिमाचल प्रदेश की कर रहा है। वो आपदा के समय में हर प्रकार से हिमाचल प्रदेश को सहायता की, एनडीआरएफ भेजा, हेल, सेना के हेलीकॉप्टर भेजे, सेना भेजी और हर प्रकार से हिमाचल प्रदेश को मदद की।
आर्थिक रूप से भी मदद की और बाकी जो आ, उन सब ज़रूरी सर्विसेज़ थी वो भी हिमाचल को, को प्रोवाइड करी।
प्रदेश के कामकाज की आप बात कर रहे हैं सरकार की, तो प्रदेश सरकार कल ही एक मीटिंग थी उनकी, जिसके बाद मीडिया बाइट्स में वो कह रहे हैं कि हम जनता के बीच अपने पंद्रह महीने के कार्यकाल में किए गए कामों को लेकर जाएँ, जाएंगे और उसके आधार पर वोट मांगेंगे। तो आप कह रहे हैं कि काम तो कुछ हुआ ही नहीं, तो फिर वोट किस आधार पर?
यही तो मैं पूछ रहा हूँ कि आपने पंद्रह महीने में काम कौन सा किया? आप क्या मुद्दा लेकर जनता के बीच में?
वो ओपीएस की बात करते हैं, हमने ओपीएस दिया, हमने फ्री बिजली दी।
नहीं, अब वही बात, आप ओपीएस की बात करते हैं। अभी आपके बिजली कर्मचारी ओपीएस मांग रहे हैं, आपके परिवहन के कर्मचारी अब ओपीएस मांग रहे हैं, आप महीने में तनख्वाह नहीं दे पा रहे उनको। आप जो एक एम्प्लॉयज़ को उनके डीए के जो एरियर्स हैं वो नहीं मिले, उनके जो पे कमीशन के एरियर नहीं मिल पा रहे, आप उनकी ग्रेजुएटी को किस्तों में देना चाहते हैं। कौन सा काम आप बताएँ कि हिमाचल प्रदेश में कौन सा काम आपने किया है? इन पंद्रह महीनों में आप क्या जनता के पास जाएँगे तो किन मुद्दों को लेकर जाएँगे? आपने तो संस्थान चले हुए बंद कर दिए। ओएसडीएम का कार्यालय जिसने अभी चुनाव करवाया, वहाँ से विधायक को सर्टिफिकेट दिया, जीत का सर्टिफिकेट दिया, और उसके बाद वो कार्यालय आपने बंद कर दिया। आपने कॉलेजेस बंद कर दिए। और तो छोड़िए, आपने तो बच्चों की वर्दी बंद कर दी, जो गरीब के बच्चों को दो वर्दियाँ मिलती थी, जिनको पहनकर स्कूल भी जाता था, घर में भी पहनता था और सामाजिक कार्यक्रमों में भी जाता था, आपने तो उसको भी छीन लिया। आपने स्टैंप ड्यूटी बढ़ा दी, आपने जो टूरिस्ट टैक्सीज थी उसके ऊपर टैक्स बढ़ा दिया। हिमाचल टूरिस्ट स्टेट है, जो टैक्सी जाती थी उसके आपने टैक्स बढ़ा दिया। आपने तो टूरिज्म का भी घाटा कर दिया हिमाचल प्रदेश में। आपने, आप बताएँ कि आपने पंद्रह महीने में किया क्या है, आपकी उपलब्धि क्या है, कौन सी बड़ी योजना आपने लागू की? आपने तो उन योजनाओं के ऊपर फट्टे लगाए हैं जो भारतीय जनता पार्टी के समय में स्वीकृत हुई थी, भारतीय जनता पार्टी ने जिनका काम पूरा कर दिया था, आपने केवल उसके ऊपर फट्टे लगा दिए। इसके अलावा आप बताएँ क्या किया आप?
ठीक है, थोड़ा सा पॉलिटिकल फेस टू फेस पे आते हैं। कांग्रेस प्रत्याशियों को उतारने में कहती है कि हम प्रयोग करने के लिए जानी जाती है, हालांकि बीजेपी कहती है कि कैंडिडेट नहीं उन्हें मिलते इसलिए देरी हो जाती है, लेकिन कांग्रेस कहती है कि हम चिंतन मंथन मंथन करके पूरी तैयारी के साथ कैंडिडेट उतारेंगे और बीजेपी जल्दबाजी कर रही है, हमें उससे लेना देना नहीं है। अब मंथन करके विनोद सुल्तानपुरी जी को उतारा गया है, कसौली से विधायक हैं, आपने तो खैर नाम भी नहीं लिया, जो भी प्रत्याशी हैं विनोद सुल्तानपुरी हैं, के डी सुल्तानपुरी के बेटे हैं और लोकसभा के लिए अब आपके कंपटीशन में वो शिमला संसदीय सीट से कांग्रेस के उम्मीदवार हैं। कितना मजबूत या कितना बराबरी का या कितना एक तरफा ये मुकाबला आप मानते हैं इस लोकसभा चुनाव के लिए विनोद सुल्तानपुरी को देखते हुए?
नहीं, देखिए देखिए, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि चुनाव तो चुनाव होता है, और जहाँ तक कांग्रेस के प्रत्याशी की बात है, अब उन्होंने क्या मंथन किया ये मैं नहीं कह सकता कि उन्होंने क्या उनका एजेंडा है या क्या सोच के उन्होंने किया है, लेकिन ये बात तय है कि भारतीय जनता पार्टी पिछली बार भी शिमला सीट को हमने, भारतीय जनता पार्टी ने अभी तक के सबसे हाईएस्ट मार्जिन से जीता था, तीन लाख सत्ताईस हज़ार वोटों का मार्जिन था, और इस बार भी उससे ऊपर ही आंकड़ा जाएगा, उससे नीचे रहने वाला नहीं है, क्योंकि कांग्रेस के पास आज कोई मुद्दा नहीं है। आज जिस प्रकार के काम हुए हैं देश में, प्रदेश में, और पाँच साल तक भारतीय जनता पार्टी ने जो काम किए हैं, जो उसका फायदा भी आज जनता उसको भी मानती है। अब तो कांग्रेस के लोग ही अपनी पार्टी से दुखी हो गए हैं, उनके छः छः विधायक इसलिए पार्टी छोड़ के चले गए कि कुछ हुआ ही नहीं है इन सोलह महीनों में। तो आज तो कांग्रेस के नेता भी स्वयं इस बात को कहते हैं कि इससे भली तो भाजपा की सरकार ही थी। तो ये स्थिति आज जो है पूरे प्रदेश में बनी है और यहाँ भी यही स्थिति है। जहाँ तक शिमला संसदीय क्षेत्र की बात है, निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी मजबूती के साथ चुनाव लड़ रही है और मजबूती के साथ इसको जीतेगी।
छः छः विधायकों के छोड़ने की आपने बात की, इसका ठीकरा भी आप ही पर फोड़ा जा रहा है। कह रहे हैं कि बीजेपी पीछे पड़ी है, जानबूझ के सरकार गिराने गिराने की कोशिश करती है और इसके लिए भी केंद्र से निर्देश मिलते हैं, मतलब इसके लिए भी सेंट्रल गवर्नमेंट को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है।
देखिए, जो मुख्यमंत्री अपने विधायकों को नहीं संभाल सकता वो प्रदेश को क्या संभालेगा। इनके छह विधायक केवल इसीलिए पार्टी छोड़कर चले गए कि उनका साफ-साफ कहना था कि जो युवाओं से वायदा किया था रोजगार देने का, अब हम युवाओं को कैसे फेस करें कि जो एक लाख की गारंटी थी कि प्रतिवर्ष एक लाख को रोजगार देंगे। श्रीमती प्रियंका गांधी सोलन की रैली में आकर बड़े जोर जोर से चिल्ला कर कह रही थी कि हम पहली कैबिनेट में तिरसठ हजार खाली पदों को भरेंगे और साथ में सैंतीस हजार नए पद स्वीकृत करेंगे। एक लाख रोजगार जो देने की बात युवाओं से वादा किया था, तो जनता के बीच में क्या मुंह लेकर जाएंगे। इसी प्रकार से जितने जो दस दस गारंटियां दी थी, तो उनका साफ तौर के ऊपर कहना था कि हमने जनता से वादे किए थे, हम वादे करके जीत कर आए थे, अब किस मुंह से जनता के बीच में जाएं। और वही नतीजा रहा। इसी कारण उन्होंने कांग्रेस पार्टी को छोड़ दिया और राज्यसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट किया। इस बात से अंदाजा हो सकता है कि जब मुख्यमंत्री जी अपने विधायकों को संभालो, ये छह ही नहीं है, आने वाले समय में देखिए आगे आगे होता है क्या।
एक जून को, चार जून को भाजपा दावा कर रही है कि दो दो सरकारें बन रही हैं, केंद्र में बीजेपी रिपीट करेगी और प्रदेश में भी भाजपा की सरकार बन रही है।
ये तय है भारतीय जनता पार्टी की सरकार।
ये सिर्फ दावा है, अटकलें हैं या जानबूझकर एक मेंटली ऑपोजिशन को, सामने वाली पार्टी को जानबूझकर मानसिक रूप से उस डर में धकेलने की कोशिश की जा रही है?
नहीं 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 नहीं, यह तो सत्य है कि भारतीय जनता पार्टी की दोनों सरकार डबल इंजन की सरकार बनने वाली है।
नरेंद्र मोदी जी का प्रधानमंत्री बनना तय है, अब की बार 400 पार होगा, फिर एक बार मोदी सरकार होगी होगी। शिमला की चार की चार तय है और शिमला सीट चौथी बार ये भी तय है। तो <clears throat> ये कोई डर वाली बात नहीं है, ये तो होना ही है। हिमाचल प्रदेश में भी सरकार बननी है, उपचुनाव के बाद आप देखेंगे भारतीय जनता पार्टी की सरकार हिमाचल में भी होगी और केंद्र में भी होगी।
ठीक है, एक आ, बहुत डायरेक्ट अटैक किया जाता है आपदा के दौर को लेकर, क्योंकि बीते साल बरसात में जिस तरह की आपदा को का हिमाचल ने देवभूमि ने सामना किया, आप उससे पहले उस तरह के हालात शायद कभी नहीं बने। और कांग्रेस का जब पॉलिटिकल अटैक रहता है तो सबसे बड़ा अटैक इसी को लेकर रहता है कि आपदा के दौर में प्रदेश के तीनों सांसद नज़र नहीं आए, तीनों सांसद जो हैं उनकी तरफ से कोई मदद नहीं की गई। ये मुख्यमंत्री का ज़ुबानी हमला रहता है, प्रतिभा सिंह कहती हैं, विक्रमादित्य सिंह उनसे बीते रोज़ ही हमने बात की थी, उनका भी एक तरह से डायरेक्ट अटैक सांसदों पर रहा है, बीजेपी पर रहा है, जबकि आप कह रहे हैं कि पूरी मदद केंद्र की तरफ से की जाती रही है। तो ये जो आरोप लगते रहते हैं ये सिर्फ राजनीतिक आरोप हैं या फिर ये चुनावी माहौल को देखते हुए जानबूझकर इस तरह की एक स्थिति पैदा की जा रही है कि लोगों के बीच एक मैसेज दिया जाए?
देखिए, आपने सही कहा, आज कांग्रेस पार्टी मुद्दा विहीन है, उनको कुछ नहीं मिल रहा है कि वो किस बात को लेकर जनता के बीच में जाएं, तो बीच में आपदा को लेकर आते हैं। लेकिन आपदा के समय में तीनों सांसद लगातार अपने अपने संसदीय क्षेत्र का दौरा कर रहे। मैंने सत्रह के सत्रह विधानसभा क्षेत्रों का दौरा किया। हर विधानसभा क्षेत्र में जहां पर भी नुकसान हुआ था, क्योंकि मेरे संसदीय क्षेत्र में तो पांवटा साहिब में स्टोन में एक परिवार पूरा दब गया था। ऐसा ही सोलन विधानसभा क्षेत्र के ममलीग में भी तीन लोगों की मौत हो गई थी। और जो हमारा दून का क्षेत्र है वहाँ पर भी बहुत नुकसान हुआ, पूरा एक गांव जो है पूरा ध्वस्त हो गया, पूरा खाली उसको करना पड़ा।
बह गया था, बिल्कुल, उसकी तस्वीरें देखी थी हमने।
हाँ, और मैंने चाहे वो जुब्बल कोटखाई का एरिया हो, चाहे ठियोग का हो, चाहे रोहडू का हो, रोहडू में भी एक परिवार के तीन लोग, जिसमें दादा दादी और उनका एक पोता जो है वो भी बाढ़ की चपेट में आ गए बादल फटने के कारण। तो इस प्रकार का, और शिमला में जो हुआ वो तो बहुत बड़ा हादसा रहा। तो लेकिन जहाँ जहाँ पर भी हादसा हुआ मैं हर जगह अपने संसदीय क्षेत्र में गया, और ऐसा ही सभी सांसदों ने भी, तीनों भाजपा के सांसदों ने किया, अपनी ओर से भरपूर मदद हमने की। मैंने लगभग 50 टन खाद्य सामग्री लाकर जो है विभिन्न क्षेत्रों में बांटी, विभिन्न क्षेत्रों में जिनके पास, जिनके मकान ही ढह गए थे, कोई आंगनबाड़ी में रह रहा था, कोई कम्युनिटी हॉल में रह रहा था, कुछ लोगों को जो है वैकल्पिक व्यवस्था की गई थी, जैसे कि पांवटा साहिब में सीसीआई राजवन में जो वहाँ पर सीसीआई राजवन में लोगों को रखा गया था। करीब सौ से डेढ़ सौ लोग वहाँ पर रह रहे थे। इसी प्रकार से दून विधानसभा क्षेत्र में जो हादसा हुआ तो वहाँ पर भी ऐसे ही जहाँ जहाँ पर ऐसी दिक्कत आई थी तो हमने तो आ, मैंने स्पेशली पचास टन राशन खाद्य सामग्री जिसमें खाने का सामान जो है वो मंगवाया और लोगों के बीच में वितरित किया, कंबल बांटे और जो भी आवश्यक था और सरकार को भी जो स्थानीय अधिकारियों से उनसे मदद लोगों की कराई तो और केंद्र सरकार की ओर से भी भरपूर मदद मिली। जगत प्रकाश नड्डा जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष स्वयं हम हिमाचल प्रदेश में अनुराग ठाकुर जी लगातार हिमाचल प्रदेश का दौरा करते रहे। नितिन गडकरी जी हमारे जो केंद्रीय भूतल परिवहन मंत्री हैं, उन्होंने स्वयं जो है इस क्षेत्र का दौरा किया और हमारे पूर्व मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर जी, डॉक्टर राजीव बिंदल जी हमारे प्रदेश अध्यक्ष, सभी हमारे विधायकगण, पूर्व विधायक, पूर्व मंत्री, सभी लोग, पूरी भारतीय जनता पार्टी लगी रही और पूर्ण रूप से लोगों को पूर्ण अपनी ओर से भरपूर सहायता की और केंद्र के द्वारा भी भरपूर मदद मिली। आज जो राहत पैकेज की बातें करते हैं, वो राहत पैकेज ये तभी दे पाए जब केंद्र सरकार ने दिया, जब ग्यारह हज़ार मकान जो हिमाचल प्रदेश को दिए, जब सत्रह सौ बयासी करोड़ रुपया जो है एनडीआरएफ के तहत हिमाचल प्रदेश को मिला। तो ये सब तो केवल लोगों का ध्यान भटकाने के लिए, जब इनके पास कोई मुद्दा नहीं है, जब गारंटियां फेल हो गई, सरकार फेल हो गई, ये केवल जो है जनता का भटका ध्यान को भटकाने का प्रयास कर रहे हैं।
ठीक है, आखिरी सवाल की तरफ चलते हैं। अच्छे खासे मार्जिन से 2019 में आपको जनता ने जीत दिलाई थी, आप संसद पहुंचे। इस बार कितनी उम्मीद है, क्या कुछ आप कितने आश्वस्त हैं अपनी जीत को लेकर और चुनावी माहौल, क्योंकि आप लोगों के बीच जा रहे हैं, प्रचार लगातार जारी है, चुनावी माहौल क्या कुछ कहता है?
निश्चित रूप से पूर्ण रूप से आश्वस्त हैं और इस बार पिछली बार से भी ज़्यादा मार्जिन से सीट को हम जीतेंगे और मोदी जी की झोली में डालेंगे।
चलिए ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सुरेश कश्यप जी, आपने हमारे इस खास कार्यक्रम में शिरकत की, हमें वक्त किया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। सुरेश कश्यप जी मौजूदा मौजूदा सांसद हैं और आने वाले चुनावों के लिए लोकसभा के उम्मीदवार हैं। शिमला संसदीय सीट से जीत का दावा कर रहे हैं, विपक्ष पर हमले भी बोले, कांग्रेस पर निशाना भी साधा और अपनी जीत का जो है वो उसके प्रति आश्वस्त भी नजर आए हैं। एक जून को हिमाचल प्रदेश में वोटिंग होनी है, आखिरी चरण में मतदान होना है। लोकतंत्र के सबसे बड़े महापर्व में आप भी अपनी भागीदारी सुनिश्चित कीजिए, अपने घरों से निकलिए, पोलिंग बूथ पर जाइए और मतदान कीजिए, बटन दबाइए और देश का एक सशक्त लोकतंत्र चुनने में अपनी भागीदारी सुनिश्चित कीजिए। आज के इस कार्यक्रम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार।